क्या सुषान सिंग राजपूत की बेहन प्रियंका ने दिया था सुषान को एंग्जाइटी की दवा बिना प्रस्क्रिप्शन के दवाई दे रही थी प्रियंका WhatsApp चाट से हुआ बड़ा खुलासा क्या हुआ आट जून के दिन जिस दिन रिया ने छोड़ा सुषान का घर आईए बताते हैं आपको डीटेल्स में सुषान सिंग राजपूत करके सिफ कॉम्प्लिकेटेड होता जा रहा है ये बात तो सभी जानते है कि सुषान के फैमिली मेंबर्स ने हमेशा ये कहा है कि उन्हें ये बात पता ही नहीं था कि सुषान को कोई मानसिक बिमारी थी और कि ये भी कहा कि वो इस बात पर कभी यकीन ही नहीं कर पाएंगे कि वो मानसिक तनाव से जूज रहे थे बताती नज़रा रही है इंडिया टुडे के हाथ कुछ ऐसे चैट लगे है जो कि सुशांत और प्रियंका के बीच होई थी ये उस दिन की है जिस दिन रिया ने सुशांत का घर छोड़ा था यानि की 8 जून इस चैट में प्रियंका ना ही सिर्फ सुशांत को दवाई के बारे में बताती नज़रा रही है बलकि उन्हें डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बगेर दवाई दिल्वानी की भी बात कर रही है आईए बताते है आपको प्रियंका पहले ये दवा एक हफते के लिए ले लो 10MG वो भी रोज नाश्ते के बार इसे अपने पास ही रखना आपको मुंबाई के सरवश्रेष्ट चिकित्सक से मिलवा सकता है सब कॉन्फिडेंशल रहेगा इसी रहे चिंता ना करे जिसके बाद प्रियंका उन्हें एक प्रस्क्रिप्शन भेजती है और लिखती है ये दिल्ली का है लेकिन इससे कोई फरक नहीं पड़ता यदी रहे सकता है कि ये ओन्लाइन कंसल्टेशन का है जिसके बाद सुशांत उन्हें थैंक्यू बोलते है इतना ही नहीं दो और चैट्स वाइरल हुए थे जहां रिया के एक्स मैनेजर शुती मोदी सुशांत के बहन नीतु को सुशांत के मेडिसिंस के प्रस्क्रिप्शन भेज किस्ती दिख रही थी दाले उन्चाट्स पर भी एक नजर वेलन चाट्स से क्लियर है कि सुशांत की परिवार वालों को उनके मानसिक तनाव के बारे में पता था लेकिन उन्होंने इस बात को आखर छुपाया क्यू आखर क्या है सच अब ये तो वक्त ही बताएगा सीबिय पुलना भूले, also do like, follow and subscribe to Bollywood Now on Facebook, Instagram and YouTube.